एक बार फिर स्वागत है आपका Vijaypath अकेडमी Palampur में। मैं अमित कुमार आपके लिए लेके आया हूँ लेटर सीरीज, लेटर एनालॉजी का टॉपिक। चलिए डिस्कस करते हैं आज के इस सेशन के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को। पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। इस क्वेश्चन को करने के लिए आपको लेटर सीरीज में लेटर के नंबर के बारे में पता होना जरूरी है। जैसे आपका ए है फर्स्ट पोजीशन पर, डी आएगा फोर्थ पर, एच आपकी एट्थ पोजीशन पर है, एम आपका थर्टीन पोजीशन पर है। सेम इसी तरह जेड आपका 26 पोजीशन पर है, डब्ल्यू आपका 23 है, एस 19 एंड एस, एन आपका 14 पोजीशन पर है। अगर आप यहाँ ध्यान से देखोगे तो ए के अपोजिट जेड आ रहा है, डी, डी यानी कि 4 के अपोजिट आपका डब्ल्यू 23 आएगा, एच के अपोजिट आपका एस है, एम के अपोजिट लेटर यहाँ पर आपका एन दिया हुआ है। सेम लॉजिक आपने यहाँ लगाना है। सी की पोजीशन होती है 3, एफ की 6 है, जे की 10 है और ओ की आपके पास 15 पोजीशन दी है। 3 के अपोजिट, अपोजिट लेटर का सम 27 होता है, 3 के अपोजिट आपका आएगा एक्स <clears throat> यानी कि जिसकी पोजीशन होगी 24, एफ के अपोजिट आएगा आपका ट्वेंटी ट्वेंटी वन जिसकी पोजीशन होगी you, and जे के अपोजिट आएगा आपका क्यू, उसी तरह ओ के अपोजिट आएगा आपका एल। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा आपके पास X U Q L. Sorry आप ठीक तो है, इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा आपका, गिवन ऑप्शन में इसका सही आंसर नहीं दिया गया है, तो इसका सही आंसर रहेगा एक्स यू क्यू एल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, question number second. Question number second आपके सामने है, टेबल का रिलेशन है लेट के साथ, उसी तरह आपको बताना है कि क्वेश्चन मार्क का रिलेशन कैफे के साथ कैसे होगा। चलिए जानते हैं इस क्वेश्चन को करने का सही तरीका क्या रहेगा। टी की पोजीशन है 20, ए की 1 है, एल की आपकी 12 है, ई की आपकी पोजीशन 5 है। सेम यहां पर देखेंगे, ये आपके 12 नंबर पर है, ये 1 है, ये 20 और ये 5 है। यहां से टी को लिखा गया इसकी थर्ड पोजीशन पर, ए आ गया आपका सेकंड पर, उसके बाद एल आ गया फर्स्ट पर और ई आपका है लास्ट पोजीशन पर। लास्ट पोजीशन में कोई चेंज नहीं किया गया। सेम यहां अप्लाई करेंगे यही लॉजिक, सी आएगा आपका थर्ड पोजीशन पर, लास्ट की पोजीशन ई की रहेगी सेम, तो जिस लेटर में स्टार्टिंग लेटर आपका आएगा, उसके बाद आपके पास आएगा एफ, देन आपका आएगा ए। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा C A sorry F A C E, यानी कि फेस इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा, यानी कि option number A second question का बिल्कुल सही आंसर रहेगा।
चलिए next question, question number third देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड का क्या सही आंसर रहेगा। देखिए इस क्वेश्चन में दिया गया कि वी बी वी एस सी का रिलेशन है वाई ई एच एक्स के साथ। आपको बताना है कि एम आर सी पी का रिलेशन किसके साथ होगा। बी के अपोजिट होता है वाई, उसी तरह वी के अपोजिट होता है ई, एस के अपोजिट आएगा एच और सी के अपोजिट होता है एक्स। चलिए देखते हैं कि एम आर सी पी का आंसर क्या होगा। एम के अपोजिट आएगा आपका एन जिसकी पोजीशन होती है 14, आर के अपोजिट आएगा, आर की पोजीशन होती है 18 और इसके अपो-, आर के अपोजिट आएगा आपका आई, सी, सी की पोजीशन होती है 3 और 3 के अपोजिट आपका आएगा, अ, 24 यानी कि एक्स। देन पी की पोजीशन होती है आपकी 16, 16 के अपोजिट आपका आएगा 11 यानी कि के। तो एन आई एक्स के इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा, यानी कि option number B, option number C इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर रहेगा थर्ड क्वेश्चन का। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्थ क्या है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ में ए एफ के पी की पोजीशन, अ, रिलेशन है बी जी एल क्यू के साथ। आपको बताना है कि सी एच एम आर का रिलेशन किसके साथ होगा। चलिए देखते हैं कैसे इसका सही आंसर रहेगा। ए के बाद आ गया वी, ए के बाद क्वेश्चन में बी है तो सी के बाद क्वेश्चन में आएगा डी। एफ के बाद आता है जी, एफ की सिक्स पोजीशन है, जी की सेवन है। एच के बाद आएगा, एच की पोजीशन होती है 8, एच के बाद आता है आई यानी कि नाइन्थ नंबर पर। तो इस क्वेश्चन का सही answer D I, D I सिर्फ question number option number A में ही दिख रहा है, यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा option number A D I N S. चलिए next question, question number 5 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 में क्या दिया गया है। देखो एफ की पोजीशन होती है 6, 6 में 4 ऐड करेंगे तो आएगा 10। उसी तरह पी की पोजीशन होती है 16, 16 में हम 4 प्लस करेंगे 20 आएगा यानी कि टी। तो जिसका पहला लेटर टी है वही आंसर होगा, बाकी ऑप्शन आपके निग्लेक्ट हो जाएँगे। तो ऑप्शन बी और ऑप्शन डी यहाँ से निग्लेक्ट हो गए। चलिए आगे चेक करते हैं। एच की पोजीशन होती है 8, 8 में 4 प्लस करेंगे तो आएगा 12। सेम आर की पोजीशन होती है आपके पास 18, 18 में हम 4 प्लस करेंगे 22 आएगा यानी कि ओवी। चलिए आगे चेक करते हैं। ई की पोजीशन होती है 5, 5 में हमने 9, 4 प्लस किया 9 आ गया। सेम इसी तरह 15 में हम 4 प्लस कर देंगे, 15 में 4 प्लस करेंगे तो आपके पास आएगा 19 यानी कि एस। तो ये सिर्फ T V S U option number first ही है, तो इसका सही आंसर रहेगा option number first T V S U. यहाँ पर सी भी इसका आंसर नहीं रहेगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 6 क्या दिया गया है।
क्वेश्चन नंबर सिक्स में है ए जेड वी वाई का relation D W E V के साथ। आपको बताना है एच एस आई आर का रिलेशन किसके साथ होगा। जिस किसी को इसका सही आंसर पता है जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए। ऑप्शन आपके सामने गिवन है जे क्यू के ओ, दूसरा ऑप्शन है के पी ओ एल, तीसरा ऑप्शन है के पी एल ओ और लास्ट ऑप्शन है के ओ एल पी। चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को सही करने का कौन सा तरीका बेटर है। यहाँ देखो ए के अपोजिट जेड होता है, बी के अपोजिट है वाई। सेम यहाँ चेक करोगे डी के अपोजिट डब्ल्यू है और ई के अपोजिट आपका वी है। सेम लॉजिक आप यहाँ अप्लाई करेंगे, एस के अपोजिट आपका एच है और आई, आई के अपोजिट आपका आर है। तो हमें वही ऑप्शन चेक करना है जिसका सही आंसर क्या है। <clears throat> चलिए देखते हैं, यहाँ पर इस <clears throat> 10 के अपोजिट होता है 17, अपोजिट लेटर का सम कितना बताया 27, यहाँ 11 है, ये 16 है, तो मतलब ये आपका ऑप्शन नहीं होगा। अगला ऑप्शन चेक करते हैं, ये आपके पास 11 है, ये 16 है, एक दूसरे के अपोजिट लेटर है। ये इसकी पोजीशन आपके पास 15 है, इसकी 12 है, एक दूसरे के अपोजिट लेटर है, मतलब इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। तो इस क्वेश्चन में ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही आंसर, अ, नहीं रहेगा, तो इसका सही आंसर रहेगा आपका ऑप्शन नंबर बी। चलिए next question, question number seven check करते हैं कि क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या दिया गया है। आपको क्वेश्चन क्या है दिया गया है कि ए के यू का रिलेशन किसके साथ है। सेम रिलेशन दिया गया है सी एम डब्ल्यू का डी एन एक्स के साथ। तीन चार ऑप्शन आपके सामने गिवन है, जल्दी से बताइए इसका सही आंसर क्या रहेगा। फर्स्ट ऑप्शन है B G L, second option है बी एल क्यू और थर्ड ऑप्शन है B G Q, last option है बी एल वी। चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे। सी के बाद आता है डी, तो ए के बाद आपका आएगा वी, ए के बाद आपका आएगा वी, एम के बाद आता है आपका एन, तो यहां पर के के बाद आपका आएगा, के के बाद आपका आएगा एल, यानी कि एल यहां पर आएगा। देन डब्ल्यू के बाद आता है एक्स, तो यू के बाद आपका आएगा, ओ सॉरी वी आएगा। तो इसका सही आंसर क्या रहेगा आपका वी एल वी। तो बी एल वी आपका लास्ट ऑप्शन में दिया गया है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका option number D B L V.
चलिए next question, question number eighth आपके सामने ये रहा। यहाँ पर रेड का रिलेशन दिया गया है ई एफ एस के साथ। आपको बताना है कि ब्लू का रिलेशन किसके साथ होगा। चार ऑप्शन आपके सामने गिवन है। फर्स्ट ऑप्शन है F V M C, second है डी टी के ए, थर्ड है एफ यू एन सी और लास्ट है जी वी एन डी। तो जिस किसी को इसका सही आंसर पता है जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए इसका सही आंसर क्या रहेगा। चलो देखते हैं इसका सही आंसर क्या रहेगा। आर की पोजीशन होती है 18, एस ई की आएगी 5, डी की आएगी 4, सेम ई की आएगी आपकी 5, एफ की 6 पोजीशन है और एस की आपकी 19 पोजीशन है। वी इस बी की आपके पास 2 है, एल की 12 है, इसकी 21 आएगी और इसकी आएगी आपके पास 5। यहाँ पर 18 के बाद 19, मतलब 1 यहाँ पर प्लस हो रहा है। यहाँ 2 में 1 प्लस करेंगे, 2 में आप 1 प्लस करोगे तो आपके पास आएगा 3, यानी कि सी। यहाँ चेक करो, ई के बाद आपके पास एफ आ रहा है, यानी कि 1 प्लस हो रहा है अगेन, तो 12 में 1 प्लस करेंगे तो आपके पास आएगा 13, 13 यानी कि एम आएगा। तो एम सी जिसके लास्ट के दो डिजिट, दो लेटर एम सी है, वही इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर एट्थ का ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9 आपके सामने ये रहा। आपको सोशल वर्ड दिया है जिसका रिलेशन है ओ सी आई ए एल एस के साथ है। ड्राइवन का रिलेशन पूछ रहा है किसके साथ होगा। जल्दी जल्दी से बता दीजिए इसका सही आंसर क्या रहेगा। जिस किसी को इसका सही आंसर पता है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकता है। अगर आप इस क्वेश्चन को गौर से देखोगे, एस के बाद यहाँ ओ आया है, एस के बाद आपका ओ है। या इस क्वेश्चन को सही करने का एक दूसरा तरीका ये हो सकता है, सोशल वर्ड जिसका रिलेशन दिया गया है ओ सी आई ए एल एस के साथ, यहां पर ओ आपके पास ये है, सी आएगा, आई है, ए है, एल है, देन उसके बाद आपका एस आ रहा है। सेम आपने ड्राइवन का कोड बताना है किसके साथ रहने वाला है। ड्राइवन का कोड बताना है, इसका सही कोड क्या रहेगा। सबसे पहले आपका यहाँ पर आर आएगा और आर सिर्फ एक ही ऑप्शन में दिया है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर रहेगा। देन आपका आई आएगा, फिर वी आएगा, फिर ई, फिर एन और लास्ट में आपके पास आएगा डी। तो ये इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर रहेगा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10 देखते हैं कि क्वेश्चन में क्या दिया गया है। ए वी का रिलेशन है जेड वाई के साथ, आपको बताना है सी डी का रिलेशन किसके साथ होगा। चार ऑप्शन गिवन है। फर्स्ट ऑप्शन है डब्ल्यू एक्स, सेकंड है यू वी, थर्ड है एक्स डब्ल्यू और लास्ट है वी यू। चलिए चेक करते हैं कि इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे। देखो क्वेश्चन में ए के अपोजिट है जेड, बी के अपोजिट आएगा वाई, सेम यहाँ पर सी के अपोजिट आपके पास आएगा एक्स और डी के अपोजिट आपका आएगा डब्ल्यू। एक्स डब्ल्यू इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा, तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11 आपके सामने ये रहा। क्वेश्चन में क्या दिया गया है कि फिल्म का कोड है, फिल्म का कोड आपके पास है ए डी जी एच। आपको बताना है कि एम आई एल के मिल्क का कोड क्या होगा। यहां पर करेंगे कि आप लोग जल्दी से देखिए इसका सही आंसर क्या रहेगा। जिस किसी को इसका सही आंसर पता है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं कि इसका सही आंसर क्या रहेगा। इस क्वेश्चन में देखो एफ की पोजीशन 6 होती है, 6 में से आप लोग 5 माइनस कर देंगे, 6 में से 5 माइनस करेंगे। सेम यहाँ पर भी सिक्स, अ, थर्टीन में से 5 माइनस करोगे तो आपके पास 8 आएगा, यानी कि फर्स्ट लेटर आपका एच आएगा। तो आपका फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर निकलेक्ट हो गया। इसके बाद देखते हैं आई की पोजीशन 9 है, 9 में से 5 माइनस करेंगे तो 4 आएगा। सेम आपने यहाँ आई में से 5 माइनस करने हैं तो आपके पास 4 आएगा, यानी कि डी आएगा। तो जिस ऑप्शन में एच डी फर्स्ट लेटर है वो आपका आंसर होगा, यानी कि डी ऑप्शन भी यहाँ पर गलत हो गया। अब बचते हैं आपके ऑप्शन नंबर बी और ऑप्शन नंबर सी, इसमें से ही एक आंसर होगा। देखिए फर्स्ट तीन लेटर तीनों के, दोनों के सेम है, फर्स्ट तीन लेटर दोनों के सेम है, तो हम डायरेक्ट लास्ट लेटर यहाँ पर चेक करेंगे। 13 के बाद आपका 8 आ रहा है, मतलब माइनस के 5, तो यहाँ 11 के बाद जब हम 5 माइनस करेंगे तो आपके पास 6 आएगा, यानी कि एफ आएगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा आपका option number C H D G F. तो इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12 देखते हैं कि इसका सही आंसर क्या रहेगा। क्वेश्चन नंबर 12 है कि बी जे एन टी का रिलेशन है सी आई ओ एस के साथ। आपको बताना है डी एच पी वी का रिलेशन किसके साथ होगा। चार ऑप्शन आपके सामने गिवन है, जिस किसी को इसका सही आंसर पता है जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए। चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे। वी जे एन टी का रिलेशन है सी आई ओ एस के साथ, आपको बताना है डी एच पी वी का रिलेशन किसके साथ होगा।
बी के बाद वन प्लस करेंगे तो सी आएगा। उसी तरह डी में वन प्लस करेंगे तो आपके पास ई आएगा और ई सभी ऑप्शन में आपको देखने को मिल रहा है। चलिए आगे देखते हैं। दस के बाद नौ आ रहा है, मतलब माइनस वन हो रहा है। तो एच में से जब माइनस वन करेंगे, यानी कि आठ में से जब माइनस वन करेंगे तो जी आएगा और ई जी सिर्फ आपको फर्स्ट ऑप्शन में दिख रहा है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number A, E G Q U. E G E J Q U इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए next question, question number thirteen check करते हैं कि इस क्वेश्चन में क्या दिया गया है। ए सी ई जी का कोड है आई के एम ओ। आपने क्या बताना है कि पी आर टी वी का रिलेशन किसके साथ होगा। क्वेश्चन में आपको चार ऑप्शन दिए हैं, जल्दी से जिस किसी को भी इसका सही आंसर पता है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए। आपको बताना है पी आर टी वी का रिलेशन किसके साथ होगा गिवन चार ऑप्शन में से। चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे। ए की पोजीशन होती है वन, वन के बाद आपका आई आ रहा है, मतलब यहां पर आपका प्लस एट हो रहा है। तीन के बाद ग्यारह आ रहा है, मतलब प्लस के एट हो रहे हैं। तो सेम लॉजिक हम यहां पर अप्लाई करेंगे। सिक्सटीन में जब एट प्लस करेंगे तो ट्वेंटी फोर आएगा, ट्वेंटी फोर यानी कि एक्स आएगा और एक्स सिर्फ आपका ऑप्शन नंबर डी में ही गिवन है, बाकी ऑप्शन में आपका कोई भी लेटर, फर्स्ट लेटर जो है मतलब वो एक्स नहीं दिया हुआ है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number D, X Z V D. चलिए next question, question number fourteen check करते हैं कि इसमें क्या दिया गया है। क्लोज का रिलेशन है D N R W J के साथ। आपको ओपन का कोड बताना है, ओपन का रिलेशन बताना है किसके साथ है। चार ऑप्शन आपके सामने गिवन है। फर्स्ट ऑप्शन है P R J Q, second option है R P J B, third option है P R H R and last option है आर जेड डब्ल्यू आर। तो जिस किसी को इसका सही आंसर पता है जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए। चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे, इसका सही आंसर क्या रहने वाला है। क्लोज का रिलेशन आपको दिया है D N R W J के साथ। आपको ओपन का रिलेशन बताना है कि ओपन का रिलेशन किसके साथ होगा। सी में वन प्लस किया तो आपका डी आया यानी कि फोर आ गया। उसी तरह ओ में वन प्लस करेंगे तो क्यू आएगा।
सॉरी पी आएगा। ओ में वन प्लस करेंगे तो आपके पास पी आएगा और पी आपका गिवन दो ऑप्शन में दिया गया है, ऑप्शन ए और सी, और यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन आपका और लास्ट थर्ड ऑप्शन बच रहा है, बाकी ऑप्शन नंबर बी और ऑप्शन नंबर डी यहाँ से निगलेक्ट हो गए। चलिए आगे देखते हैं। ट्वेल्व के बाद आपका फोर्टीन आ रहा है, ट्वेल्व के बाद फोर्टीन यानी कि प्लस टू हो रहा है। पी के बाद आप प्लस टू करोगे, सिक्सटीन में आप टू प्लस करोगे तो एटीन आएगा, यानी कि पी आर आ गया यहाँ पर। नेक्स्ट लेटर चेक करते हैं, ओ के बाद आपका आर आ रहा है, मतलब यहाँ पर आपके प्लस तीन हो रहे हैं। सेम यहाँ पर करेंगे प्लस तीन, जब ती, पांच में तीन प्लस करेंगे तो आठ आएगा, यानी कि एच आएगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C, P R H R. Question number fourteen का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखते हैं, इसका सही आंसर क्या रहेगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, इसमें आपको ड्राइवन का कोड दिया है, ड्राइवन का रिलेशन दिया है E I D R V N के साथ। आपको विगन, विगम का कोड बताना है किसके साथ होगा इसका रिलेशन। तो जिस किसी को इसका सही आंसर पता है जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकता है इसका सही आंसर क्या रहेगा। ड्राइवन का कोड आपको गिवन है, तो इसका आपको रिलेशन दे के रखा है, आपको विगम का रिलेशन बताना है किसके साथ होगा। तो जिस किसी को इसका सही आंसर पता है जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए। सबसे पहले हम क्या करेंगे इस क्वेश्चन को करने के लिए इनकी पोजीशंस लिख लेंगे, one two three four five six करके, one two three four five six करके। यहां पर जो इसका रिलेशन दिया गया उसके अकॉर्डिंग वन आपका यहां आएगा, थ्री आपका ये रहा, टू ये है, फाइव आपका ये आएगा, फोर आपका यहाँ आएगा और सिक्स आपका यहाँ आएगा। मतलब ये आपका सेम रिवर्स ऑर्डर में लगाया है, वन उसके बाद टू आएगा, फिर थ्री, फिर फोर, फिर फाइव एंड देन सिक्स आएगा। सेम लॉजिक हम लोग यहाँ पर अप्लाई करेंगे। इसकी पोजीशन आएगी वन, ये आपका टू नंबर पर है, ये थ्री है, फोर एंड फाइव है। तो यहां पर आपका बी आ गया पहले सेंटर पर, देन उसके बाद आपका आएगा ई, बी सॉरी बी आपका यहां पर आएगा, देन यहां पर आपका आएगा थ्री यानी कि जी आएगा, उसके बाद फोर आपका यहां आएगा यू और एंड में आपका आएगा एम। तो U E B G M इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का सही हो जाएगा यहां पर।
ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16 देखते हैं, इसमें क्या दिया गया है। डी सी एच जी का रिलेशन आपके पास है एल के क्यू पी के साथ। आपको एफ ई जे आई का कोड बताना है किसके साथ होगा। चार ऑप्शन आपके सामने गिवन है, जिस किसी को इसका सही आंसर पता है जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकता है। चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या रहेगा। डी सी एच जी का रिलेशन दिया है एल के क्यू पी के साथ, आपको बताना है एफ ई जे आई का रिलेशन किसके साथ होगा। चलिए देखते हैं। यहां से डी की पोजीशन आपके पास होती है, डी की पोजीशन 4 है, 4 में आपने क्या किया, प्लस एट किए तो आपके पास आया 12। सेम आप लोग यहां पर लॉजिक लगाओगे, 6 में 8 प्लस करेंगे 14 आएगा, 6 में 8 प्लस करेंगे 14 आएगा और 14 आपका, 14 पर आपका लेटर एन होता है, तो एन सिर्फ ऑप्शन नंबर बी में ही गिवन है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B. Question number 16 का सही आंसर होएगा option number B N M R Q. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 17 देखते हैं कि इसका सही आंसर क्या रहेगा। सी ए डी का रिलेशन है एफ डी जी के साथ, आपको एक्स जेड डब्ल्यू का रिलेशन बताना है किसके साथ होगा। चार ऑप्शन आपके सामने गिवन है। फर्स्ट ऑप्शन आपके पास है आई क्यू जे, सेकंड ऑप्शन है सी ए डी, थर्ड ऑप्शन आपके सामने है जेड बी वाई और लास्ट ऑप्शन है यू डब्ल्यू टी। तो जिस किसी को इसका सही आंसर पता है जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ कि इसका आंसर क्या रहने वाला है। चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को करने का सही तरीका क्या रहेगा। सी ए डी इसका रिलेशन दिया गया है एफ डी जी के साथ, आपको बताना है कि एक्स जेड डब्ल्यू का रिलेशन किसके साथ होगा। सी की पोजीशन होती है 3, तो यहां पर 3 प्लस हो रहे हैं, एक्स में जब 3 प्लस करेंगे, एक्स की 24, 24 में 3 प्लस करेंगे तो 27 आएगा, यानी कि जेड आएगा फर्स्ट लेटर। तो जिस ऑप्शन का फर्स्ट लेटर जेड है वही आपका सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी ही एक ऐसा है जिसका फर्स्ट लेटर जेड है, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इस क्वेश्चन में सही आंसर ऑप्शन नंबर डी नहीं रहेगा क्योंकि इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा आपका ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18 चेक करते हैं कि इसमें क्या दिया गया है। रीजन का रिलेशन आपका है, रीजन का रिलेशन आपको दिया गया है S F B T P O के साथ। आपको थिंक का रिलेशन बताना है किसके साथ होगा। चार ऑप्शन आपके सामने गिवन है, तो जल्दी से इसका आंसर बताओ क्या होगा, अगर किसी को इसका आंसर सही पता है तो।
चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे। 18 के बाद आपका 19 आ रहा है, 18 के बाद 19 आ रहा है, 5 के बाद यहाँ पर 6 आ रहा है, 5 के बाद आपका यहाँ पर 6 आएगा। सेम लॉजिक हम यहाँ पर अप्लाई करते चलेंगे। 20 के बाद आपका 1 प्लस करने पर 21 आएगा, यानी कि यू आएगा। सेकंड इसके बाद नाइन में, सॉरी 8 में आप 1 प्लस करोगे तो 9 आएगा, यानी कि यू आई आएगा। तो जिस क्वेश्चन में, सॉरी जिस ऑप्शन में फर्स्ट टू लेटर यू आई है वही आपका इसका सही आंसर होगा। तो फर्स्ट ऑप्शन आपका गलत है, यहाँ पर इसमें कोई लेटर नहीं है, फर्स्ट टू लेटर सेम नहीं है, ऑप्शन नंबर सी में भी नहीं, ना ही तो ऑप्शन नंबर डी है इसका सही। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 18 का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 क्या दिया गया है, डी एल ओ सी का रिलेशन है आइस के साथ, सॉरी ई सी आई के साथ। आपको टी ओ एच का रिलेशन बताना है किसके साथ होगा। चार ऑप्शन आपके पास गिवन है। फर्स्ट ऑप्शन है ई ई टी, सेकंड ऑप्शन रहेगा ई ए टी, थर्ड ऑप्शन है ए ई टी और लास्ट ऑप्शन है ई टी ए। तो जिस किसी को इसका सही आंसर पता है जल्दी से बताओ कि इसका सही आंसर क्या रहने वाला है। चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को करने का सही तरीका क्या रहेगा। D L O C, D L O C को आप लिख सकते हो C O L D, C O L D, cold. और कोल्ड मतलब आइस आपकी क्या होती है, ठंडी होती है, यानी कि कोल्ड है, तो उसको लिखा गया है ई सी आई की फॉर्म में, ई सी आई की फॉर्म में लिखा गया है इसको। सेम लॉजिक आपने यहां पर अप्लाई करना है। T O H, T O H को लिखेंगे आप होट, और टी यहां पर क्या होती है, होट होती है, टी यहां पर आपकी आएगी होट, तो इसको आप लिख सकते हो ए ई टी, तो इसको लिख सकते हैं ए ई टी, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर 19 का। आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20 आपके सामने ये रहा। इसमें आपको स्किप का कोड दिया है आर आई एफ एल के साथ, आपको के वाई के जेड का रिलेशन बताना है किसके साथ होगा। चार ऑप्शन आपके सामने गिवन है। फर्स्ट ऑप्शन आपके पास ये रहा W J H V, second option है W J V H, third option है जे डब्ल्यू वी एच और लास्ट ऑप्शन आपके पास है जे डब्ल्यू एच वी। तो जिस किसी को इसका सही आंसर पता है जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए।
चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे। स्किप का कोड आपको गिवन दे के रखा है आर आई एफ एल. आपको बताना है के वाई के जेड का रिलेशन किसके साथ होगा। 19 के बाद वन प्लस हो रहा है, 19 के बाद वन प्लस हुआ, सेम आपने यहाँ वन प्लस करना है। जब 11 में वन प्लस करेंगे, सॉरी यहाँ पर माइनस वन हो रहा है, सेम आपने यहाँ करना है माइनस वन, इलेवन में से माइनस वन करेंगे तो जे आएगा, तो जिसका फर्स्ट लेटर आपका जे है वही आपका आंसर होगा। तो ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ से निग्लेक्ट हो गया, ऑप्शन नंबर बी यहाँ निग्लेक्ट हो गया। चलिए आगे चेक करते हैं। 11 के बाद 9 आ रहा है, यानी कि माइनस टू हुए, सेम आपने लॉजिक यहाँ लगाना है, माइनस टू करने हैं 25 में से, तो आपके पास आएगा 23, यानी कि डब्ल्यू। तो जिस किसी का अब ऑप्शन नंबर जो आपका सी है उसमें फर्स्ट लेटर और सेकंड लेटर सेम है जैसे कि ऑप्शन नंबर डी में दिए गए हैं। चलिए आगे चेक करते हैं। यहाँ 9 के बाद 6 आ रहा है, यानी कि माइनस थ्री हो रहे हैं, तो के में से 3 माइनस करेंगे, यानी कि 11 में से 3 माइनस करेंगे तो 8 आएगा, 8 यानी कि आपका एच आएगा। तो जिसके फर्स्ट 3 लेटर जे डब्ल्यू एच है वही आपका सही आंसर होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 20 का। तो आज के सेशन में आपके लिए इतने ही क्वेश्चन लेके आया था। इत-, ऐसे ही और क्वेश्चन करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much.